नमस्कार न्यूज क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं डिश्टल की दुनिया एक समनांतर बहुत एक दुनिया के समनांतर चल लगी है वहां पर भी अर्थवस्थाएं चलने लगी हैं वहां भी जीवन सेलिया चलती हैं फेस्बुक ने अपनी मुद्रा लिब्रा की पहल की है इसी पर बात्चित करने के लिए हमारे साथ हैं न्यूज क्लिक के अडिटर इंचीफ प्रबीर तो प्रबीर मुद्रा से हम समझते हैं कि महीने भर काम करेंगे तो हमें पैसा मिलेगा कुछ खरीदने जाते हैं तो पैसा करते हो अज क्या रूपी पेव बहुत सारे चीज़ें चलती है उस तरह से आप करते हो तो यह एक तरह से यह कह सकते हैं यह भी डिजिटल करेंशी है एक तरफ से कह सकते हैं और यह भी है कि इसको लिब्रा को क्रिप्टो करेंशी करार दिया गया है पर हकीकत पे क्रिप्ट क्रिप्टो करेंसी का पतलब यह होता है कि इसी के पीछे किसी भी कंपनी हो या किसी भी आपका देश हो उसका ठपा नहीं है और वह अपने आपको साबित कर सकता है कि यह लेजिटिबेट करेंसी है उस उसके मताबिक तो बिटकॉइन है इस तरह से और भी क्रिप्टो करेंसी तो यह कहते हैं कि इसके लिए किसी की permission नहीं चाहिए, permissionless currency है इस transaction को guarantee करने के लिए, तो यह भी एक तरह का currency है, तो digital currency अलग-अलग तरह से और इस वक्त हम इस्तिमाल करते हैं, कुछ लोग criminal purposes के लिए cryptocurrency के इस्तिमाल करते हैं, कुछ लोग इसको एक जैसे painting सा पहरित के रख दे करते हैं, उस में कीबत कभी बढ़ेंगे, इसके लिए करते हैं, इसको करते हैं, इसको करते हैं, asset के रूप पे इस्तिमाल करते हैं, तो इसको यह नहीं समझे कि digital currency, Facebook ही पहली बार introduce करा है, ऐसा नहीं है, दूसरी बात जो Facebook के Libra currency के बारे में कहेंगे, कि यह cryptocurrency नहीं है, यह की Facebook की guarantee और Facebook कुछ और दोस्त कमपनिया है, जिसके जरिये यह आपको guarantee की जा रही है, तो इसके पीछे Facebook है, एक हिसाब से आप कह सकते हैं, Facebook भी आपको अपने आपको एक देश घोशना करने की कोशिश कर रहा है, जिसमें आप अगर Libra खरीदे, अपने मुद्रा से, तो Libra आ जन्या में, Facebook की ecosystem में आप इस्तमाल कर सकते हो, Facebook कल हो सकता, Amazon के तरह बिक्री करे, यह तो Facebook में आप चीज़े खरीदना चाहो, आप तब उसको लिए आप इस्तमाल कर सकते हो, तो देखना मुड़ेगा Facebook को ecosystem, economic ecosystem क्या बनता है, तो यह दो तो Libra के बारे में है, तो और digital currency के बा currency से, और दूसरी बात यह है कि इसका असर दुनिया पे, financial दुनिया पे खास तोर पे कैसे पड़ेगा, क्योंकि मुद्रा का दो दोहरा चेहरा है, एक तो आप चीज़ों खरीदने के लिए अब इस्तमाल करते हो, एक जो मुद्रा होती है, जो आप बैंक में जमा करते हो, आ लिब्रा क्या, दोलों पहले को फुल्फिल करेगा नहीं, यह भी सोचने की बात है, आपने कहा है कि मुद्रा की दो जो काम है, मुद्रा का इनी सब काम हैं को इस उस पर regulation भी किया जाता है, कुछ व्यवस्थाएं बना जाती हैं कि regulation हो, वो कुछ गलत कामों के लिए उपयो मानते आये हैं कि मुद्रा के ऊपर regulation इसलिए होना चाहिए, पहले तो इसका income tax होता है, ठीक है ना, तो लोग अगर इस पे कमाते हैं पैसे, तो कही ना कही इसकी एक खबरदारी होती है, उसकी एक निगरानी होती है, कितना पैसा आपने कमाया और वो पैसा का tax आपने जमा क तो इसलिए हर transaction पे, क्योंकि उसका tax system से जुड़ा गवा है, एक निगरानी सरकारों की रहती है, और एक regulatory burden रहता है, जो इस मुद्रा की transaction को register करते हैं, उनका regulatory burden यह है कि वो खबर आप सरकार को दें, और उसके बाद आप जिससे पैसा कमा रहे हैं, उसका भी एक खबरदारी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने एक दिन जिसे कहते हैं, गनेश उलटके अपने दुकान बंद कर दिया, सबका पैसा लेके आप भाग गया, क्योंकि बैंकों में पहले ही हुआ हुआ करता था, तो इसलिए एक उस पर भी निगरानी रखने की जरूरत है, जो खात दोर से जो बचत के लिए जो पैसा जमा करते हैं, जिसके आधार पे बैंक चलती है, यह नहीं कि बैंक का काम यह है, आपको आपका बचत वहाँ पर अपने वॉल्ट बे रखे, उसका काम है कि पैसा दूसरों को उधार दे, तो इसके उपर एक निगरानी सरकारी तोर से आप फाइ financial company कहते हैं, उस पर एक निगरानी अलग अलग तरीके से निगरानी रहती है, तो यह बात यह है कि Facebook कह रहे हैं कि कि किसी देश के निगरानी इस पर नहीं होगा, हम जो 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 जिनके bank account नहीं है, excluded है, उनको हम include करेंगे, क्योंकि वो Facebook के member है, अभी Facebook का मेरे ख्याल से करी दो बिलियन से उपर लोग Facebook के members हैं, तो दो बिलियन लोगों के लिए bank वगारा कोई चीज़ नहीं चीज़े है, इसलिए फेसबू के काफी है, तो सवाल इसका, दो सवाल इस पर आता है, एक तो सवाल यह है, कि Facebook क्या सच पुछ, सब देशों के कानून के बाहर है खुद, स कोई भी देश पे उस पर कोई बंदिश नहीं होगा, अमरीकन बंदिशी सिर्फ रहेगा, इसका मतलब Facebook अपना empire, financial empire जितना बढ़ाएगा, उसके दाएरे American empire का भी बढ़ोतरी होगी, तो यह कहना, Facebook किसी देश और किसी central bank से जुड़ा हुआ नहीं है, गलत होगा, यह बलकि जुड़ा होगा, अमरीकन निगरानी के अंदर वो होगा, और Facebook का legal जो भी चीज़े है, वो अमरीका से पालित होगी, आपने देखा है अभी Google पर कैसे अमरीकी सरकार ने बंदिश लगाया, तो immediately उस Huawei को उसने कहा, कि हम आपको और कोई software नहीं देंगे, Google Play Store पे आपका कोई चीज़ नहीं रह सकता है, और इस तरह से और भी चीज़ें, वहां से वो भाष्कृत हुआवे को कर दिया, इसका मतलब अमरीकी कानून जो है Google पर लागू है, और इस तरह से अमरीकी कानून जो है Facebook पर भी लागू होगा, तो सिर्फ दूसरे देशों की कानून नहीं लाग होगा, सिर्फ अमरीकी कानून लागू होगा, यह इसका मकसद निकलता है, इस पर आप, यह मत समझे की कोई मंगड़त कहानी बता रहा हूं, यह इरान के साथ पहले हो चुका है, कि इरान पर सैंक्शन जब लगा था, तो उसका पैसा जो अमरीकी बैंक में जमा था, जो की बाहर के ब्रांचों में, यह नहीं कि अमरीकन ब्रांचेस में जमा था, यॉरप के या दूसरे देशों के ब्रांच में जमा था, क्योंकि इरान की लेंदेन चलता था, इन कंपनियों के ब्रांचेस के जरिये चलता था, तो वहां पर इनका सब पैसा जब्त कर लिया गया थ और ये उन्हें 79 की बात मैं कह रहा हूँ तभी जो जिबी कार्टर ने जो उसका घोशना था उसमें ये था ना कि सिर्फ अमरीका में इरान की जो प्रॉपर्टी हो इरान के जो पैसा हो वो भी जब्द कर लिया जाएगा पलकि कोई भी अमरीकन ब्रांच में अगर इरान का प इंटरनाशनल कोर्ट अफ जस्टिस पे अभी भी केसेज चल रहे हैं इस बात पे तो ये कित्ते पहले की घटना सोच लेजिए तो अमरीका अमरीकी कानून हर अमरीकी कंपनियों पे लागू है इस पे कोई बहस की बात नहीं है इस थाबिद बहुत पहले ही हो चुका है सर हम सुनते हैं खबरों में की फिनांसियल क्राइसिस हो गया बैंकिंग क्राइसिस हो गया अर्थवस्था चमरा रही है और वैसी स्थिति में एक पैरलल डिजिटल दुनिया में ऐसी चीज़े आती है जिस पर किवल एक ही देश का रेगूलेशन होता है तब यह कैसी दुन किज़े तरहिए टेल्म सब्देश को चाहिए तो डॉलर एक तरह से इंतरैशनल करेंसी का नीग मना वह है इस पर देख सकते एरान के संक्षन हो र Families की सबिहिए घेंगन की सेंक्षन सो इन सब देखी इन सब चीओं को देखते हुए, अब दुनिया में सोच तो है, कैसे अलग तरीके से हम अपना लेंदेन कर सकते हैं, डॉलर के जरीए ना जाए, क्योंकि अमरीका के कानूनन, अमरीका के पास एक थात्यार उटने बना लिया है, कोई भी अगर डॉलर करेंसी मेंशन होगा, किस हेजमनी भी बना लिया है, यह दबाके सोचते वाली बात है, क्योंकि इसके जरीए, उन्होंने अलस्तॉम, जो फ्रेंच कंपनी है, इंदोनेशिया में कुछ कर रहे थे, उस पर उन्होंने बनेखाल से 700 मिलियन डॉलर से भी ज्यादा फाइन लगा दिया था, मैं एक चीज और इस पर जाना चाहूंगा, कि आप दो डिजिटल दुनिया की बात कर रहे हैं, कि फेस्बुक कर क्यों रहा यह चीज, फेस्बुक को क्या जरूर पर लिब्रा निकालनेगी, तो मैं यह भी आपको बताना चाहूंगा, कि लिब्रा का दो पहलु है, एक तो है, वो कह रहे हैं, कि फेस्बुक के अंदर की दुनिया में लिब्रा चलेगी, पर यह नहीं बता रहे हैं, कि लिब्रा के लिए, हम और आपको क्या करना पड़ेगा, अगर हम लिब्रा इस्तेमाल करना चाहते हैं, हम लिब्रा खरीदना पड़ेगा, इसको जिसे डिजिटल वालेट कहते है हम चाहे वो पेटी अब हो चाहा मैं जो जिकर किया था दूसरे ऐसे वालेट्स है तो वालेट्स में हमें पैसा जमा करना पड़ेगा अज यह जो पैसा जमा होगा उस पर कोई इंट्रेस्ट आपको और हमें नहीं मिलेगा तो वो अभी फेस्बुक के पास मेरे ख्याल से च आफ उनके पास है वो हम बढ़ाएंगे अपने पैसा वहाँ जमा करके अध्यूसरी बात है कि यह पैसे यह लह पाइस जबा नहीं रहता यह पैसा भी के फेस्बुक इन blues करता अपने अपने रिसषड से अपने आफ्तरे अपने कामों और क्मपनिया खरीदने में। इक तो तो इसका एक पहलू ये भी है और दूसरा पहलू ये है कि जो फाइनेशल दुनिया में अगर फेस्बुक आना चाहता है तो हम हमारे पैसे दे के दुनिया के जो फेस्बुक की मेंबर्स है वो पैसा दे के उसको मदद करेगी तो एक फेस्बुक के पास फाइनेशल दुनिया में प्रवेश करने के लिए ना तो कोई रेगुलेटरी बंदिश होगा अमरीके कानून के इलावा और उसके पास हम बलकि उनको पैसा देंगे ये काम करने के लिए एक दोहरी सुविधा कह सकते हैं फेस्बुक मिलेगा और मेरे ख्याल से अमरीकान सरकार इसलिए फेस्बुक को इस बात पर रेगुलेटर नहीं करेगा बलकि ये बढ़ाने देगा नहीं अगर अमरीकीन जनता को इस पर कोई सवाल उठे वहां पर कोई राजडितिक सवाल उठे अभी उठ रहा है कि फेस्बुक करना चाहिए फेस्बुक बहुत पावरफुल हो गया गूगल फेस्ब कि लिब्रा से भी उठ दुनिया की फाइनेशिल दौनिया उस पर एक कबजा रखे अंदिन सवाल आप से फेस्बुक की खत्रों के बारे में जब भी बात करते हैं तो प्राइवसी का मसला चला आता है प्रोफाइलिंग का मसला चला आता है वह चुनाव में हमने सारी चीज है इस पूरी चीजों के लिए इस पे तो खैर और एक दिन शद रूफ से बात करनी पड़ेगी पर एक छोटा से सवाल जो दूसरे लोग दे रखा है कि फाइनेशिल कंपनियों की एक प्राइवसी अपने खरिदारों जो इस्तबाल करते हैं उनकी सर्विसेस उनके लिए हो होनी चाहिए क्योंकि सरकार को वो चीजें बताते हैं वो तो ठीक है जायस है पर वही चीज अगर वो खुद इस्तबाल करें अपने कॉंपिटिशन करने के लिए मैं माल लिजी एक बड़ा कंपन हूँ मैं कुछ कारोबार करता हूँ अगर बैंक भी वही कारोबार मेरे जाए इसका मतलब मेरा जित्ता खबर है वैसे भी उसके पास होगा तो यह गलत होगा इसलिए रेगुलेटरी बैरियर्स है कि आप अगर यह काम करते हो तो वह आप नहीं कर सकते हो फेस्बुक के पास ऐसी कोई जो है बैरियर होगा नहीं तो इसलिए जो कंपनी अपना हमा आराप का प्राइबसी उस पर जो वह खेल रहे हैं इस वक्त क्योंकि उसका पैसा सिर्फ हमारे प्राइबसी वाइलेट करके एक तरह से या तो हमारे खबर हमारे डेटा बेच के अलबिटाइजर्स को जो पैसा बना रहे है उसके हाथ पे यह सब चला जाना यह तो ऐसे भी परस पर विरोधी बात हो जाती है, क्योंकि Facebook जिस तरह से हमें जानता है, वो खबर अगर वो अपने पैसे के लिए इस्तवाल करें अलग बात है, हमारे साथ competition करने के लिए इस्तवाल करेंगे, तो यह बहुत ही बड़ी अलग बात होगी, दूसरी बात Facebook जब कहता है कि हम तो excluded जो है, उनको include करना चाहते है, हम तो free basics टाइम पर भी देख चुके हैं, कि यह तो बकवाज है, उनका basic उद्देश्च कैसा हम ज्यादा पैसा रोजगार करें, यह है, और यह जो exclusions को include करने की जो बात है, यह तो सिर्फ बेचने के लिए, अपने आपको और successfully बेचने के लि military बंदिश ना हो, अमरेकी बंदिश के इलावा, शुक्रिया प्रबिर हम से बात करने के लिए, डिज्टल दुनिया में बहुत कुछ ऐसा चल रहा है, जिसकी जानकारी बहुत कम लोगों को हैं, लिबरा जैसी बाते आते हैं, समझना हो, तो इसे सग्यों से बात कीजे, बह